Hello friends, welcome to our YouTube channel. Today we are going to discuss class 6th history chapter number 11 buildings, paintings and books. कौन सी इंपॉर्टेंट Buildings हैं, कौन सी इंपॉर्टेंट Paintings हैं, कौन सी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जिसके बारे में हमें ancient history के बारे में पता चलता है, उसी उन्हीं के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो एक बच्चा है जिसका नाम है मरुथा स्वामी एंड आयरन पिलर। जो आयरन पिलर और ये मरुथा स्वामी दोनों, ये क्या है जी, ये एक आयरन पिलर को देखने जा रहे हैं। ये जो इनका एक्सपीरियंस है ये अनफॉरगेटेबल है, यानी कि ये भूलने वाला नहीं है। आयरन पिलर ये क्या है, ये अ, बहुत मेटल टैम्स, मेटल रैम से बना हुआ है, यानी कि इसके बारे में ये आयरन पिलर के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन है, इस पे ए, ए, हम आ रहे हैं, पढ़ने वाले हैं। तो ये बच्चा वहीं पे गया था आयरन पिलर देखने के लिए, ओके, और ये अपने ब्रदर के साथ गया था, ये बताया गया है इसमें तो, ठीक है। आगे है मेटलर्जी। मेटलर्जी क्या होता है? Ancient Indian metallurgist made major contribution to the metallurgical history of the world. जो हमारी एंशिएंट इंडिया के मेटलर्जिकल हैं, उन्होंने जो हमारी history है, वर्ल्ड की history में बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन दी है। Archaeologist excavated have shown that the Harappans were a master craftsman. हमने देखा है कि जो हड़प्पा सिविलाइजेशन में जो क्राफ्टमैन थे वो मास्टर थे and had a knowledge of the copper metallurgy, तो उनको कॉपर के बारे में भी नॉलेज थी। They even manufactured bronze by making copper and tin, तो उन्होंने ब्रॉन्ज भी बनाया था। जी, अ, कैसे बनाया था? मिक्सचर किया था कॉपर और टिन का। While the Harappan belong to the bronze age, जबकि जो हड़प्पन है वो ब्रॉन्ज एज को बिलोंग करते हैं। Their successor belonging to the iron age, जो उनके सक्सेसर थे वो आयरन एज से बिलोंग करते थे। India produced highly advance type of iron, India में हमें बहुत एडवांस टाइप ऑफ आयरन मिलता है। Forged iron, wrought iron and cast iron, ये अलग-अलग फॉर्म बताई गई हैं आयरन की, ठीक है। ये आयरन पिलर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में पूरा बताया गया है। आयरन पिलर ये कहाँ पे है? मथुरई में है। ये है आयरन पिलर एट मथुरई, जो दिल्ली में एक प्लेस है, मथुरई पे है, में है ये, दिल्ली का में एक प्लेस है। Is a remarkable example of the skill of Indian craft person. ये एक एग्जाम्पल है, रिमार्केबल एग्जाम्पल है जो हमारे इंडियन क्राफ्ट पर्सन्स की स्किल को ये बता रही है। It is made of iron, ये किससे बना हुआ है? जो आयरन पिलर है ये आयरन से बना हुआ है, तभी तो इसका नाम आयरन पिलर है। एंड 7.2 मीटर हाइट है और इसका वेट है 3 टन, इसका वेट है। It was a made about, इसको लगभग 1500 साल पहले बनाया गया है। और we have know the date, हमें इसके बारे इसकी डेट भी पता है। क्यों पता है? Because there was there is an inscription on the pillar mentioning a ruler name Chandra, क्योंकि इस पिलर के पास एक इंस्क्रिप्शन भी है जिसके ऊपर नेम मेंशन है रूलर चंद्रा का। किसका? चंद्रा का। Who probably belong to the Gupta dynasty, जो शायद गुप्ता डायनेस्टी से बिलोंग करते होंगे। चंद्रगुप्त मौर्य है ना, पढ़ा था ना हमने। What is amazing is the fact that the pillar has not rust in all these years, यानी कि इतने साल हो गए हैं, 1500 साल हो गए हैं, मगर अभी तक इसको रस्ट नहीं लगा, यानी कि जंग नहीं लगा। ये भी आर्कियोलॉजिस्ट हैं जो और भी हिस्टोरियंस हैं वो आ, पता नहीं भी किस ये आयरन का बना हुआ है कि अब तक इसको जंग नहीं लगा, वैसा का वैसा ही है। नहीं वैसे लोहे को हमें पता है ना जंग लग जाता है, तो इसको जंग नहीं लगा कि रस्ट नहीं हुआ ये। Building in brick and stone, buildings के बारे में अगर हम देखें, the skills of our craft persons are also apparent in the building that have survived such as the stupas. तो हमारे जो एंशिएंट टाइम के जो क्राफ्ट पर्सन है उनकी हमें जो स्किल है वो भी हमें जो बिल्डिंग है जो अभी भी सर्वाइव करती हैं उससे हमें पता चलती है, जिसमें एग्जाम्पल है स्तूपा की। The word स्तूपा, जो वर्ड स्तूपा है उसका मतलब क्या होता है? माउंड। माउंड मतलब होता है, स्तूपा का मतलब क्या होता है? Mound. While there are several kind of stupa, यहाँ पे बहुत तरह के स्तूपा होते होते हैं, जैसे राउंड होते हैं, कोई गोल होते हैं, कोई लंबे होते हैं, कोई बड़े होते हैं और कुछ छोटे होते हैं, और उनमें सब में कुछ जनरल कॉमन फीचर होती हैं। Generally there is a small box placed at the centre और the heart of the stupa. तो एक स्मॉल बॉक्स रखा होता है उसके सेंटर में जो भी स्तूप बनाया होता है। This may contain a bodily remains, जिसमें बॉडीली जो रिमेन्स होते हैं उसमें वो रखें, जैसे teeth, bone, ashes of the Buddha. जो बुद्धा है ना, बुद्धा और उसके जो फॉलोअर्स हैं उनके जो बॉडी के रिमेन्स, जो टूथ हो गए, बोन्स हो गए, एशेज, वो यहाँ पे रखी गई हैं। और थिंग्स दे यूज, जो वो थिंग्स जो ये यूज़ करते थे, as well as a precious stones and coins, और ये भी हमें मिलते हैं। ये स्तूपा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्तूपा है। ये क्या है? ये जो स्तूपा है ये the great stupa at Sanchi, एक सांची का स्तूप है जो मध्य प्रदेश में है। Stupa like this one were build over several century, बहुत पहले सेंचुरी में यहाँ के बहुत सालों पहले इसको बनाया गया। सेंचुरी सौ साल के पीरियड को हम सेंचुरी बोलते हैं। वाइल द ब्रिक माउंट जो ब्रिक से बना हुआ है, ईंटों से बना हुआ है, probably dated in the time of Ashoka, ये शायद ऐसा माना जाता है ये अशोका के टाइम से बना हुआ है, जो ईंटों से बना हुआ है। The railing and the gateway were added during the time of the the later rulers. तो जो रेलिंग है और जो ये गेटवेज वगैरह हैं, ये गेटवेज वगैरह हैं, ये बाद में आने वाले जो रूलर्स हैं उन्होंने बनाई है। तो आगे लेफ्ट में भी है, ये जो लेफ्ट में यानी कि ये देख रहे हो ना आप, ये क्या है, स्कल्पचर फ्रॉम द अमरावती, ये हमें अमरावती में से मिला है ये जो स्कल्पचर है। Look at the picture and describe what you see, क्या क्या आप देख रहे हो ये आप इसको डिस्क्राइब करो। ये देखो झगड़ा हो रहे हैं ऐसे है ना, ऐसे लग रहा है कुछ है ना। तो ये क्या है जी, अब इसके बारे में पढ़ती हैं। The box known as a relic casket was covered with the earth. ये जो बॉक्स है ना, जिस बॉक्स में जो ये बुद्धा, बुद्धा है उनके फॉलोअर्स का जो प्रीशियस स्टोन कॉइन्स और जो ये चीज़ें यूज़ करते थे, थिंग्स को यूज़ करते थे, टीथ बोन वगैरह रखे जाते थे, उसको रेलिक कास्केट बोला जाता था, ठीक है, इस बॉक्स को, ठीक है। Was covered with the, with earth, जिसको एक अर्थ से कवर्ड किया जाता था। Later a layer of mud brick और a baked brick was added to the top. फिर उसके ऊपर क्या है जी, उस पे ऊपर पक्की हुई ईंट रख दी जाती थी उसके टॉप के ऊपर, उस बॉक्स के ऊपर यानी कि। And then the dome, dome like a structure was sometime covered with a carved stone slab. जो डूम यानी कि जैसे गुंबद होता है ना, जैसे ये देखो गुंबद होता है, तो उसको कवर्ड कर दिया जाता था या तो स्टोन्स की स्लैब के साथ। Often the path known as a prad pradakshina patha, pradakshina patha बोला जाता है, was led around the stupa, जो स्तूपा के अराउंड हैं। This was surrounded with the railing, इसको रेलिंग के साथ सराउंड किया गया है। Entrance to the path was through a gateway, तो गेट ये देखो एंट्रेंस अलग से बनाई गई है। Devotee walked around the stupa, जो डिवोटीज हैं, जो श्रद्धालु हैं, वो स्तूपा के अराउंड जो चक्कर लगाते हैं वो क्लॉक वाइज डायरेक्शन में लगाते हैं। जैसे क्लॉक घूमता है, क्लॉक ऐसे घूमता है ना, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है, तो ऐसे ही वो चक्कर लगाते हैं, ओके। और क्लॉक वाइज वो चक्कर लगाते हैं। Then both railing and the gateway were often decorated with the sculpture. जो रेलिंग है और जो गेटवे है उसको स्कल्पचर के साथ डेकोरेट किया गया है। Find the Amaravati, map number seven में जो वन जीरो फाइव पेज नंबर पे है, जो प्रीवियस चैप्टर में है वो पेज, अमरावती बोल रहा है इन्होंने देखने को, आप भी अपनी बुक में देख सकते हो। This was a place where a magnificent stupa, ये वो प्लेस है जहाँ पे जो मैग्निफिकेंट स्तूपा वंस एग्जिस्ट, जहाँ पे मैग्निफिकेंट स्तूपा होता था। Many of the stone carving for the decorating the stupa was made about two thousand years ago. तो बहुत से जो स्टोन कार्विंग है Many of the stone carving for decorating, जो स्तूपा को डेकोरेट करते हैं वो लगभग 2000 साल पहले इसको मेड किया गया होगा, बनाया गया होगा। अदर Buildings वर हॉलड, जो बहुत सी और अदर बिल्डिंग भी hollowed out of the rock, rock में से उसको यानी कि उसका जो ज़्यादा वो होता है ना पत्थर वगैरह हटाकर यानी कि उसमें से खुदवाई वगैरह करके उसको खाली किया जाता है उस प्लेस को, और इसको आर्टिफिशियल केव्स बना दिया, ठीक है। Some of these were very elaborately decorated with sculpture and painting walls. बहुत सी ऐसी भी हमें वॉल्स मिली हैं जो जिनको हॉलो इस तरीके से किया गया है, उनमें स्कल्पचर के साथ डेकोरेट किया गया है और उनकी वॉल्स को भी पेंट किया गया है। Some of the earlier earliest Hindu temples, बहुत से हिंदू टेम्पल्स हैं जो बहुत पुराने हैं और also build at this time, इस समय में ये बने, जैसे deities, deities such as a Vishnu, Shiva, Durga, इन सभी की वर्शिप हुई इन दीज श्राइन। तो इन जो प्लेसेस थे, टेम्पल्स थे, इन प्लेसेस पे जो वर्श ये भगवान ये देवते हैं शिवा, विष्णु और दुर्गा, इन्हीं की पूजा होती थी। The most important part of the temple was the room. तो इस रूम में सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट कौन था, कौन सा था? एक रूम था जिसका नाम था गर्भगृह, गर्भगृह, where the image of the chief deity was placed. ये वो वाली जगह है, वो वाला रूम है जहाँ पे जो मेन डेटी है, चीफ डेटी है, उसको प्लेस किया जाता था, रखा जाता, जिसको गर्भ गर्भगृह बोला जाता है। It was here that the priest perform the religious ritual. ये वहाँ, ये इसी रूम में जो प्रीस्ट थे, पुजारी थे, रिलीजियस रिचुअल्स को परफॉर्म करते थे और डिवोटीज, जो डिवोटीज है, श्रद्धालु हैं, वो क्या जी अपनी पूजा अपनी इस डाइटी पे करते थे उसी रूम में, जिसको गर्भगृह बोला जाता है। तो ये देखो, आप देख रहे हो ना, ये देखो टॉप में जाने के इस पिक्चर की बात हो रही है। An early temple at a Bhitargaon, ये बिथरागांव जो कि उत्तर प्रदेश में एक प्लेस है, वहाँ का ये एक टेम्पल है। दिस वाज बिल्ड अबाउट, ये जो टेम्पल है 1500 साल पहले का है। And was made of baked bricks, ये पकी हुई ईंटों का बना हुआ है और स्टोन का बना हुआ है, ये वाला जो आप देख रहे हो अपनी बुक में। और टॉप राइट यानी कि ये वाला है जो, ये है monolithic, monolithic temple at a Mahabalipuram, ये महाबलीपुरम में है और ये एक मोनोलिथिक टेम्पल है। Each of these were carved out of the huge single piece of stone. ये बड़े-बड़े पत्थरों को कार्व्ड करके बनाया गया है। That's why it is known as a monolithic. इसीलिए इसको मोनो मतलब क्या होता है, हाथ, लिथिक मतलब क्या होता है, स्टोन, यानी कि स्टोन्स को हाथ के साथ यानी कि उसमें का, कार्व करके उसको बनाया गया है, इसीलिए इसको मोनोलिथिक टेम्पल बोला जाता है। और कहाँ पे है ये, महाबलीपुरम में है। और which brick structures are build up by adding layers of the bricks, और इसमें और भी जैसे लेयर्स बिल्डअप की गई जिसमें ब्रिक्स ऐड कर दी गई from the bottom up, up upwards नीचे से लेकर ऊपर तक। And in the case the stone cutting had to work from the top downwards. List the problem that stone cutter may have been face. तो देखो आप कितनी प्रॉब्लम्स आती होंगी इसको बनाने में, छोटी मोटी थोड़ा बात है ना, कितना स्टोन में से कार्व करना और ये ब्रिक्स बनाना, उसके बाद ब्रिक्स के साथ चिनवाई करना, है ना। लिस्ट आगे राइट में ये वाला आप देख रहे हो ना, ये वाला जो ये वाला है, ये क्या है, द दुर्गा टेंपल है, ये ए ऐहोल में है जो 1400 साल पहले बनाया गया था। Often as the Bhitargaon, a tower known as a shikhara, ये एक क्या है, एक टावर है जिसको शिखारा बोला, शिखारा बोला जाता है। Was built on the top of the गर्भ, गर्भगृह, ये गर्भगृह पे बनाया गया। To mark this out as a sacred place, तो ये मार्क करने के लिए ये एक पवित्र प्लेस है। Building shikharas required carefully planning, इसके लिए हमें केयरफुली प्लानिंग चाहिए। Most temples also had a space known as a mandapa, बहुत से टेम्पल्स ऐसे भी थे जहाँ पे एक प्लेस थी जिसको मंडपा के नाम से जाना जाता है। It was a hall where the people could assemble, ये वो वाला प्लेस था जहाँ पे जो लोग हैं यहाँ पे लोग इकट्ठा होते थे। Find the Mahabalipuram and Aihole map number 7 में जो ये 105 पेज में वहाँ पे आप देख सकते हो, वहाँ पे आपको मैप में आपको बताया गया है ये कहाँ कहाँ पे हैं। Some of the final stone temples were build in this towns, बहुत से अच्छे स्टोन के साथ टेम्पल्स बनाए गए हैं इन्हीं टाउन्स में, इन्हीं शहरों में। Some of these are shown here, तो उनमें से कुछ ये दिखाए गए हैं जिसके बारे में हमने ये पहले ही पढ़ लिया है। और उसके बाद आ जाता है how were stupas and temple build, तो ये स्तूपाज और ये टेम्पल्स हैं ये कैसे बिल्ड हुए, हुए कैसे बनाए गए हैं। There were several stages in a building a stupa और अ टेम्पल, तो टेम्पल और जो ये स्तूपा को बनाने का जो एक हम बोल सकते हैं स्टेप है, वो बहुत से सेवरल स्टेप, बहुत से स्टेप होते हैं इसको बनाने के लिए। यूजुअली किंग्स और queens decide to build these as it was a expensive affair. जो अगर किसी ने बनाना है किंग और क्वीन ने, तो पहले ऐसा थोड़ा भी ये ऐसे बनवाना शुरू कर दे, उसके लिए उनको पैसा भी चाहिए। ये इसके लिए एक्सपेंसिव यानी कि बहुत खर्चीला काम है, कोई भी अगर बिल्डिंग बनानी है, टेम्पल बनाना है तो उसके लिए उनको पैसे भी तो चाहिए। The first good quantity stone had to be found, तो सबसे पहले उनके पास अच्छे स्टोन्स होने चाहिए। क्वारीड एंड, तो उनके पास ट्रांसपोर्ट होने चाहिए, एक प्लेस से दूसरी प्लेस पे जगह केयरफुली उसको लेके जाया जा सके जहाँ पे उन्होंने बिल्डिंग बनानी है। ये सब कुछ सबसे पहले उनके पास होना चाहिए। Here these rough blocks of the stone had to be shaped and carved into the pillar. तो बहुत से ऐसे ब्लॉक होते हैं स्टोन के जिसको शेप किया जाता था और उन पे ऊपर कार्विंग की जाती थी पिलर के ऊपर, और वॉल्स के ऊपर पैनलिंग की जाती, पैनल्स किए जाते थे फ्लावर्स और सीलिंग के ऊपर। And then these had to be placed in a precisely the right position. उसके बाद इनको जो इनका अप्रोप्रिएट जो सही प्लेस लगता था वहाँ पे इसको रखा जाता था। ओके, उसके बाद Kings and queens probably spend money from their treasury to pay the craftsperson who worked to build the, these splendid structure. जो ये स्प्लेंडेड स्ट्रक्चर बना रहे थे, जो किंग एंड क्वीन है, वो उनके अपने ट्रेजरी से यानी कि उनके अपने ख़जाने से ही उनको पे करते थे। Beside when a devotees came to visit the temple or the stupa, they offer about, uh, brought gift which were used to decorate the building. तो बहुत से ऐसे होते जो श्रद्धालु होते थे, जब टेंपल बन रहा है तो जो श्रद्धालु उस के अपनी डिवोशन के तौर पे गिफ्ट लेके आते थे और उस गिफ्ट को एज अ डेकोरेशन भी यूज़ कर लिया जाता था। जिसकी एग्जाम्पल है an association of the ivory worker, जो आइवरी वर्कर होते थे, paid for one of the beautiful gateway at Sanchi, जो उन्होंने सांची के जो गेटवे है वो उन्होंने अपना दिया, ठीक है, आइवरी का। Okay, among the, among the others who paid for a decorations were a merchant, और भी जो डेकोरेशन के लिए देते थे वो थे मर्चेंट थे, फार्मर्स थे, गार्लैंड मेकर थे, गार्लैंड मेकर जो फूल फूलों की माला बनाने वाले होते हैं, परफ्यूमर्स थे, स्मिथ्स थे और हंड्रेड्स ऑफ मैन, बहुत से लोग ऐसे थे एंड वुमेन्स थी who are known only by their names which are inscribed on the pillar, जिनके बारे में हमें उन इंस्क्रिप्शन के ऊपर लिखे के साथ ही पता चलता है। रेलिंग एंड वॉल्स के ऊपर जो लिखा है उनके उसके साथ हमें पता चलता है कि इन्होंने ये, ये कुछ दिया था। So when you get a chance to visit any of these building, remember how several hundreds of people probably worked to construct and decorate them. अगर आपको फ्यूचर में कभी भी मौका मिला ना इसको देखने का, तो आप देखना इतनी बड़ी बिल्डिंग को कितने ज़्यादा लोगों को काम आ, करना पड़ता होगा। तो ये हमने पढ़ लिया था। ये देखो आप ये देख रहे हो ना जो लेफ्ट में, ये देखो लेफ्ट में a Jaina monastery from Odisha. Orissa में एक जैन, जो जैन धर्म है उनकी एक मोनेस्ट्री है। मोनेस्ट्री होता है मठ।
This two storey building, ये टू स्टोरी बिल्डिंग है, was carved out of the rock surface. ये रॉक होती है ना, जो चट्टाने होती हैं, उसको कार्व्ड करके बनाई गई है। Notice the entrance of the room. Jaina monk lived and the meditate in this room. In what way in the cave shown is the different from the illustration of the page number 14. देखो ये देखो कितने ये रूम देखो कैसे बनाए गए हैं, ये टू स्टोरी है और ये कैसे इसमें से रॉक में से ये बनाई गई है, कितने ब्यूटीफुल बनाई गई है, है ना। और ये बिलो जाने के नीचे आप देख सकते हो ये sculpture from the National Museum New Delhi, New Delhi से ये है, ये एक स्कल्पचर मिला है हमें। ओके, आगे हम पढ़ने वाले हैं Painting के बारे में। Painting के बारे में Painting भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो Painting find Ajanta, Ajanta and Ellora की बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ये Painting. अजंता, अजंता को आप मैप में देख सकते हो, ये 105 में जो मैप है वहाँ पे बताया गया है। This is a place where several caves were hollowed out of the hills over the centuries. ये भी केव्स हैं, ये हिल्स को हॉलो करके बहुत सेंचुरी तक बनाई गई हैं। Most of these were monasteries for the Buddha monks. ज़्यादातर ये जो मोनेस्ट्रीज थी मोनेस्ट्रीज बनाई गई हैं बुद्ध इस मॉन्क्स के लिए, मॉन्क्स के लिए। And some of them were decorated with the painting, और उनमें से बहुत सी ऐसी भी हैं जिनको Painting के साथ डेकोरेट किया गया है। Here are the some example as the cave are dark inside. Some of these paintings were done in the light of the torch. बहुत सी Painting ऐसे भी हैं जो बहुत अच्छे अच्छे डार्क इनसाइड में बनाई गई हैं, बहुत अच्छे अच्छे कलर्स का यूज़ करके इनको बनाया गया है और ऐसा भी माना जाता है ये टॉर्च की लाइट में इनको बनाया गया है। The colour which are vivid even after one hundred five, one thousand five hundred years. तो ये पता नहीं कैसे कलर्स का इन्होंने यूज़ किया होगा कि आज भी 1500 साल पहले, आ, 1500 साल बाद भी ये जो है इतनी अच्छी दिखने को, देखने को हैं। Who made of plants and minerals, शायद जो ये जो कलर्स होंगे ये प्लांट्स और मिनरल्स को मिक्स करके बनाए गए होंगे। The artist who created this splendid work of art remains unknown. मगर जिसने ये देखो ये कितनी सुंदर Painting है ना, और ये जो Painting बनाई है उसके बारे में हमें कुछ नहीं पता, हाँ, इसके बारे में अननोन है, यानी कि हमें कुछ नहीं इसके बारे में पता। ये है जी, ये, अ, Painting from Ajanta describe what you see in each of the painting. तो ये देखो ये अजंता से ये Painting मिली है हमें, ठीक है, ये फैक्ट बताया गया है आपको। The world of the books, ये वर्ल्ड ऑफ द बुक्स कितने, अ, ये चैप्टर थोड़ा सा बड़ा है तो हम इस जो रिमेनिंग चैप्टर है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर लेते हैं, है ना। तो बुक्स के बारे में हम उसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thanks for listening me, God bless you.